हेलो गाइस, अब हम पढ़ेंगे इस चैप्टर का एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो कि integration of princely state. अब ये प्रिंसली स्टेट इंटीग्रेशन का मतलब क्या है? आफ्टर इंडिपेंडेंस क्या हुआ कि ब्रिटिश इंडिया जो थी, ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी, जो उसे हम बोलते हैं ब्रिटिश इंडिया प्रोविंसेस, मतलब ब्रिटिश इंडिया, ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी उसकी जो जो टेरिटोरियल कंट्रोल थी वो ब्रिटिश इंडिया प्रोविंस प्रोविंस में थी और प्रिंसली स्टेट में थी। तो अब यहाँ पे क्या हुआ जी कि जो ब्रिटिश इंडिया के कंट्रोल में थी, जिसे हम प्रोविंसेस कह रहे हैं, उन पे तो डायरेक्ट कंट्रोल आ गया जो 1947 में हमारी या 1945 से जो बातें चली, तो 1947 में जब हमें आज़ादी मिली 1947 में, उस टाइम पे उस पे तो कंट्रोल आ गया। लेकिन हमारे जो प्रिंसली स्टेट्स है, जो 565 स्टेट्स थे अप्रॉक्सीमेटली, उस पर अभी भी कंट्रोल नहीं आया। अभी जो प्रिंसली स्टेट्स थे कौन? प्रिंसली स्टेट्स वो थे जो अभी भी हमारे राजा महाराजाओं के अंडर गवर्न किए जा रहे थे। और ये जो प्रिंसली स्टेट्स थे उनका नंबर बहुत ज़्यादा था, अप्रॉक्सीमेटली 565 के आसपास था, ठीक है। और इन प्रिंसली स्टेट्स में काफ़ी इंडियन पॉपुलेशन रहती थी। अगर हम कैलकुलेट करें उस ज़माने में तो जो बुक कहती है उसके हिसाब से हर चौथा बंदा प्रिंसली स्टेट में रहता था, मतलब आउट ऑफ फोर एक बंदा प्रिंसली स्टेट में रहता था। और करीबन वन थर्ड जो टेरिटरी थी हमारी इंडिया की जो आज है, उसका वन थर्ड प्रिंसली स्टेट के कब्जे में था। मतलब पाँच सौ पाँच सौ पैंसठ जो प्रिंसली स्टेट्स है उसमें करीबन करीबन हमारे ओवरऑल जो हंड्रेड परसेंट का हमारा जो टेरिटरी है उसमें से करीबन करीबन thirty three point three three percent हमारे अप्रॉक्सीमेटली प्रिंसली स्टेट के कंट्रोल में था। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आई? प्रॉब्लम यहाँ पे सबसे मेजर प्रॉब्लम ये आई कि ब्रिटिश इंडिया ने ना जब फ्रीडम दी हमें तो बहुत ही ना मतलब काफ़ी सारे खंजर भोंक के दिए, मतलब काफ़ी सारे बॉडी में इतनी ज़्यादा इंजरी करके दी कि आप उसके वूंड कहाँ कहाँ संभालोगे, वो बस बोलते मतलब दिखाने, मतलब ऐसे वूंड कहाँ कहाँ संभालोगे और कहाँ कहाँ कंट्रोल करोगे, उसका मज़े लेते हुए वो चले गए। जी कि आपको तो हमने इतने खंजर भोंक दिए हैं कि अब आप करते रहो, संभालते रहो, अपनी की जो बॉडी दी है आपको, आप बोलो बॉडी चाहिए, बॉडी चाहिए, पूरा एरिया चाहिए, टेरिटरी चाहिए, ले लो, लेकिन ऐसे करके दिया है जी कि आप उसको संभाल सकोगे तो कैसे संभालोगे वो भी मान लेंगे हम। ऐसी मुसीबतें दी गए हैं जी कि आप उनको संभालना ही पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। तो वो एक तरीके, इनका तरीका था ब्रिटिशर्स का कभी भी इंडिया को डेवलप ना होने देने का। तो एक सौ इम्पॉर्टेंट पॉइंट इसमें यहाँ पे ये है कि ब्रिटिश इंडिया ने बोल दिया भाई साहब ऐसा है, जब हम आज़ाद कर रहे हैं आपको ना, तो हमने जो प्रिंसली स्टेट्स जो हमारे अंडर कंट्रोल थे, हमारे पावर में थे, हमारी सुप्रीमेसी मानते थे, हमने उनको भी आज़ाद कर दिया। अब वो अपनी मर्ज़ी से चूज़ करे, आपके साथ आना चाहे आए, नहीं आना चाहे तो ना आए।
अब यहाँ पे एक पॉइंट आ जाता है जी कि चलो भाई ठीक है, अगर नहीं आना चाहते तो ना आए, लेकिन पब्लिक के ऊपर ओपिनियन तो नहीं छोड़ा ना जी कि जो पब्लिक बोलेगी जी कि नहीं हम इंडिया के साथ आना चाहते हैं तो आए, तो वो आ सकते हैं, लेकिन ये पब्लिक के ऊपर नहीं छोड़ा, इन्होंने छोड़ दिया राजाओं के ऊपर, जो princely states को गवर्न कर रहे थे उनके ऊपर कि भाई साहब आपकी मर्जी है, आप अपनी टेरिटरी को इंडिया में इंक्लूड करना चाहते हैं या नहीं चाहते, ये आप पे डिपेंड करता है। अब आप देखिए आप क्या करना चाहते हैं। अब यहाँ पे आ गई मुसीबत, क्योंकि पब्लिक तो इंडिया की जो भी जो प्रिंसली स्टेट में भी रहती थी या जो ब्रिटिश प्रोविजन प्रोविंसेस में भी रहती थी, वो भी दोनों ही डिमांड फ्रीडम के लिए कर रही थी, because there was no democracy in both of the places, not in princely state also और not in British provinces also. ठीक है, so how come they will not demand for democracy? They were demanding for democracy, but they are not giving them the right of demanding the to joining the India. अगर जो इंडिया के साथ यूनाइट होने की उन लोगों को राइट दी ही नहीं गई, ब्रिटिशर ने दिया ही नहीं, उन्होंने बोल दिया जी कि those who are governing those states, those who are the prince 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 of those states और the king of those state, राजा जो है वो डिसाइड करें। अब यहाँ पे ये बात जब आई तो तुरंत के तुरंत काफ़ी स्टेट्स ने वहाँ पे हंगामा शुरू कर दिया और उन्होंने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया, जिसमें से सबसे पहले थे जो यहाँ पे नाम दिया गया है वो है त्रावणकोर के जो राजा थे, उन्होंने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया। अब इसके बाद तुरंत ही जो हैदराबाद के नवाब थे उन्होंने भी अपने आप को घोषित कर दिया जी कि हम इंडिपेंडेंट रहना चाहते हैं। और वो जो भोपाल के भी जो नवाब थे उन्होंने भी, जो मध्य प्रदेश पड़ता है, उन्होंने भी, वो भी लाइक अगेंस्ट में ही थे फ्री मतलब इंडिपेंडेंस के, और क्या बोलते हैं अगेंस्ट अगेंस्ट में थे कि यूनाइटिंग विद इंडिया। ठीक है, तो ये सिनेरियो खड़ा हो गया। अब जो पाँच सौ पैंसठ में से सारे स्टेट्स के जो मेजर स्टेट्स के जो राजा थे उन्होंने बगावत शुरू कर दी। अब इस पॉइंट पे हमारे जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे और जो हमारे होम मिनिस्टर भी थे इंडियन सेंट्रल गवर्नमेंट के, सरदार पटेल, उन्होंने क्या किया, रश, बहुत रश में उन्होंने सारे princely states के साथ नेगोशिएशन शुरू कर दिया। मतलब ही हैवंट वेटेड, उनको जैसे ही मौका मिला, जो इंटरिम गवर्नमेंट के प्राइम मिनिस्टर जैसे ही वो बने और जैसे ही वो होम मिनिस्ट्री की पावर में आए, उन्होंने जैसे ही ये खबर मिलती गई और उन्होंने अपना फटाफट अपना डिसीजंस इनके साथ डिस्कशन करना शुरू कर दिया। अब यहाँ पे क्या बोलते हैं, आपको लगेगा जी कि बात करना आसान होगा, जो बुक भी कह रहा है जी कि लाइक आप सोच रहे होंगे जी कि पाँच सौ पैंसठ princely states central government के सामने क्या ही कर सकते हैं, क्योंकि छोटे छोटे प्रोविंसेस हैं, ज़्यादा पावरफुल नहीं है। बट ये इतना आसान नहीं होता है, क्योंकि ये नेगोशिएशन के थ्रू काम करना होगा। यहाँ पे रोज़ हर किसी के साथ लड़ नहीं सकते हम लोग। अब ज़बरदस्ती पड़ेगी तो लड़ना पड़ेगा, बट हम चाहते नहीं है जी कि अपने लोगों के साथ ही हम लड़ाई करें just for the territory territory need के लिए। तो इसको परसुएशन और पोलाइटली करने की करने की ज़रूरत थी। अब इसमें से इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे दिया जा रहा है जी कि अगर आप इसकी एक सीवियरिटी या इसकी इम्पोर्टेंस देखो तो ये बोला जा रहा है जी कि 26 छोटे शहर थे, छोटे स्टेट्स थे उड़ीसा में ही, ठीक है, और सौराष्ट्र जो गुजरात में पड़ता है उसमें चौदह बड़े स्टेट्स है, एक सौ उन्नीस छोटे स्टेट्स थे, और कई सारे एडमिनिस्ट्रेटली एड, मतलब एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू कोई और भी छोटे छोटे प्लेसेस थे जिनका एडमिनिस्ट्रेशन इंडिपेंडेंट था, ठीक है, उनको इंडिपेंडेंटली गवर्न किया जा रहा था। तो ये सारी प्रॉब्लम इतने छोटे छोटे लोग, इतने छोटे छोटे स्टेट्स और इतने बड़े बड़े स्टेट्स के साथ साइमल्टेनियसली नेगोशिएट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही टफ पॉइंट हो जाता है, क्योंकि इतने सारे लोगों को एक एक किसी के साथ कोई बड़ा स्टेट है उसके साथ डिस्कस करो, फिर छोटे के साथ भी डिस्कस करो, टोटल इन लोग और दूसरों के डिमांड सबके अपने अलग अलग होते हैं। इंडिपेंडेंस के लिए ज्वाइन, इंडिपेंडेंटली ज्वाइंट करना, यूनाइट करने में भी उनके डिमांड दूसरों का, किसी का कुछ होगा, किसी का कुछ और होगा, किसी के कुछ और कंसर्न होंगे। तो ये सब चीज़ों, किसी को कुछ बेनिफिट मिल रहा हो तो बड़े स्टेट्स को राजा को कुछ बेनिफिट मिल रहा हो तो छोटे स्टेट का राजा बोलेगा मुझे भी चाहिए, तो कई सारे रीजन्स हो जाते हैं। अब इसमें से तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट निकालने गए हैं। देखिए, जब हम यूनाइट करने गए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिसाइड किया जी कि हम सारे princely states को यूनाइट करेंगे, तो उसने तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट दिमाग में रखे। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट उसने दिमाग में रखा कि जो princely states हैं उन स्टेट्स में जो लोग रहते हैं वो यूनाइटेड होना चाहते, यूनाइट, यूनिटी में आना चाहते हैं गवर्नमेंट इंडिया के साथ में एज अ नेशन, ठीक है। तो एज अ नेशन उनकी यूनिटी चाहिए, ठीक है, और उस यूनिटी को रखने के लिए हमें स्टेट्स को ज्वाइन करना पड़ेगा। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो वहाँ के लोग हैं, वहाँ का कल्चर है, उनकी सारी सभ्यता है, और वहाँ के जो मेजर, जो मेजोरिटी के लोग, मेजोरिटी में जो लोग हैं उनकी सभ्यता है, उसको फ्लेक्सिबल रखते हुए उनकी, उनको कोई आज़ादी या कुछ ऑटोनॉमी देनी भी पड़े तो हम देंगे, और लेकिन उनके साथ, हमारे साथ उनको चलना पड़ेगा। लेकिन उनको जो उनका पर्सनल अगर कोई इम्पोर्टेंस चाहिए या कुछ अटॉमी चाहिए उनको, मतलब आज़ादी चाहिए उनके रीजनल एरियाज़ में, वो देने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फ्लेक्सिबल थी। लेकिन और ये था दूसरा पॉइंट। अब इसमें तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था जी कि जिसमें मैं लेकिन कह रहा था, लेकिन साइमल्टेनियसली हमारा पॉइंट ये था कि हमको यूनाइटेड रहना है, जो कि तीसरा पॉइंट है कि टेरिटरी हमें डिफाइन करनी है, और जितने प्रिंसली स्टेट जो ब्रिटिश इंडिया के कंट्रोल में थे और जो ब्रिटिश इंडिया प्रोविजन प्रोविजंस थे, उन सारे प्रोविजन प्रोविंसेस को और क्या बोलते हैं स्टेट्स को, प्रिंसिपली स्टेट्स को, सबको हमें यूनाइटेड करके अपनी स्टेट बाउंड्री बनानी है, अपने नेशन की बाउंड्री बनानी है, और हमको इनको इंट्रीगल बना, इंट्रीगल पार्ट करके, मतलब ये हमसे अब अलग ना होए और ये हमारे साथ रहे, ये थिंकिंग लेके जाना, ये हमारी सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट थी। चाहे इसके अंदर हम लोग उनको इंटरनली डोमेस्टिकली कुछ ऑटोनॉमी दे दें, कुछ आज़ादी दे दें, लेकिन वो भारत के हिस्से हैं, ये उनको मानना पड़ेगा। वो भारत का पार्ट है और वो अब अलग नहीं हो सकते, अटूट पार्ट है, इंटीग्रल पार्ट है। ये हमारे थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो कि अब हमें अपना बाउंड्री, अपना एरिया, अपना नक्शा डिफाइन करना है, अपना मैप डिफाइन करना है इंडिया का, और इसमें हमारे सारे जो पार्ट्स आएंगे वो हमारे अब इंटीग्रल पार्ट्स हैं, इनको हम अलग नहीं मानेंगे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। अब इनको 1947 में जब हमारा देश आज़ाद हुआ, क्योंकि जब ये सब काम चल रहा था तो ये पहले से ही चल रहा था आज़ादी से पहले, तो लेकिन जब आज़ादी हुई तो मेजर सारे स्टेट्स हमारे अंडर आ गए थे, लेकिन कुछ जो बड़े स्टेट्स थे उनमें से जैसे कि आप बोलोगे जूनागढ़ ये कह रहे हैं, हैदराबाद है, कश्मीर है और मणिपुर है, ये जो स्टेट्स थे इनको लाना काफ़ी मुश्किल हो गया, ये लोग आए नहीं इतने आसानी से, तो इनको लाना पड़ा, इनके साथ अलग से डील करनी पड़ी। तो जूनागढ़ को लेके यहाँ पे बात ये उठी है जी कि जूनागढ़ को उन वहाँ के लोगों के मतों के हिसाब से मतदान करवाया गया और पब्लिक ओपिनियन लिया गया और उसके बेसिस पे जूनागढ़ को अपने पार्ट में लाया गया। इसके बाद में हैदराबाद और मणिपुर हम अभी डिस्कस करेंगे, चैप्टर भी अभी डिस्कस करें। कश्मीर के बारे में जब एट्थ चैप्टर में डिस्कशन होगी वहाँ पे कश्मीर के बारे में डिस्कशन होना हम वहाँ पे शुरू करेंगे। अभी हैदराबाद और मणिपुर के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। चलिए अब हैदराबाद की बात कर लेते हैं सबसे पहले। अच्छा, हैदराबाद की बात करने से पहले मैं एक और चीज़ बता दूं यहाँ पे कि जो हमारे प्रिंसली स्टेट जिन्होंने 1947 से पहले ही, जब आज़ाद होने से पहले हमारी गवर्नमेंट का सत्ता मान लिया था, लाइक इंडिया को as a as a union union of India, union of states मान लिया था और स्टे आपको इंडिया को as like as an nation मान लिया था और ख़ुद को उसमें समर्स कर दिया था, उन्होंने एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन करके एक डॉक्यूमेंट को साइन किया जिसमें ये बोला गया जी कि वो एग्रीड करते यूनियन ऑफ इंडिया में पार्ट होने का। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको मैं स्पेसिफिकली इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप लोग इसे याद रखें। हैदराबाद भी एक हैदराबाद के जो प्रॉब्लम है उसको डिस्कस करने से पहले इस पॉइंट को याद रखना ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। अब बात आती है निज़ाम ऑफ हैदराबाद की। अब जो निज़ाम थे, मैंने शायद नवाब बोल दिया था पहले डिस्कशन में जब मैंने हैदराबाद के रिगार्डिंग बात करी है, तो प्लीज़ उसको इग्नोर करिएगा। उसको भोपाल के जो राजा थे उसको हम नवाब बोल रहे हैं और जो हैदराबाद के राजा हैं उनको हम निज़ाम बोलते हैं, ठीक है। तो निज़ाम और जो हैदराबाद के थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने मानने से मना कर दिया जी कि हम क्या बोलते हैं इंडिया के साथ अभी के आ, क्या बोलते हैं ज्वाइन करने के लिए, सबमर्ज करने के लिए अभी हम राज़ी नहीं हैं। और वो ना एक स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट के तौर पे एक साल के नवंबर में चले गए, जो कि एक साल के लिए एप्लीकेबल था। मतलब एक साल तक, एक साल तक उनके साथ हमारी डिस्कशन होगी और नेगोशिएशन के बाद ही जो डिसीजन होगा उसको हम मान्य मानेंगे। अब हैदराबाद इतना इंपॉर्टेंट क्यों था और इतना टाइम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्यों लगाया? जो मिस्टर पटेल, जिन सरदार वल्लभ भाई पटेल जिन्होंने तीन सौ पाँच सौ पैंसठ princely states के साथ डिस्कशन करी, उसमें से हैदराबाद के साथ इतना ज़्यादा नेगोशिएशन क्यों? पहला पॉइंट ये कि हैदराबाद के जो निज़ाम थे वो वर्ल्ड के सबसे ज़्यादा पैसे वाले माने जाते थे उस टाइम पे, ठीक है, वो बहुत अमीर थे। दूसरा पॉइंट ये कि हैदराबाद की जो टेरिटरी है, आज जो हम हैदराबाद देखते हैं वो नहीं, उससे ज़्यादा बड़ी थी। जो ओल्ड हैदराबाद जो निज़ाम के हाथ में था उसमें महाराष्ट्र का भी आता था कुछ पार्ट में, कर्नाटका भी आता और आंध्र प्रदेश भी आता था। तो यू कैन इमेजिन जी कि उनकी टेरिटरी कितनी बड़ी थी, ठीक है। तो अब पॉइंट ये आता है जी कि अब हमारी जो गवर्नमेंट थी उन्होंने इनके साथ डीलिंग करी कैसे? तो इनके साथ एक साल के लिए नेगोशिएशन के तौर पे हम स्टैंडस्टिल एग्रीमेंट में चले गए, जिसमें जो नेगोशिएशन करके रिजल्ट आएगा उसके बेसिस पे डिसीजन होता। अब यहाँ पे क्या हुआ, जब तक हम लोग एग्रीमेंट में गए उस वक्त, जैसी एग्रीमेंट में गए उसके कुछ दिनों में ही ना वहाँ के जो प्लीजेंट्स थे, मतलब जो छोटे ज़मीन के ओनर होते हैं या जो लेबर होते हैं, जो किसान का मतलब ज़मीन पे खेती का काम करते हैं, जिनके पास खुद की ज़मीन नहीं होती लेकिन वो उधारी किराए पे ज़मीन लेके काम कर रहे होते हैं और खेती कर रहे होते हैं ताकि उनकी ज़िंदगी कट जाए। और जो औरतें थीं, उन्होंने जो फीमेल्स थीं, जो ज़्यादा हैदरा मतलब जो प्रेजेंट थे वो तो इनके आ, मतलब जो एट्रोसिटीज़ होती थी हैदराबाद के निज़ाम की, मतलब जो राजा था वो इन लोगों को ज़्यादा तवज्जो या ज़्यादा वैल्यू नहीं देता था, इनकी ज़्यादा इज्जत नहीं करता था। तो इसमें जो प्रेजेंट थे, प्रेजेंट प्रेजेंट थे, दो छोटे मोटे मजदूर थे, लेबर थे जिनको बोला जाता है, उनके ऊपर बिल्कुल भी इज्जत नहीं किया जाता था, औरतों के ऊपर बिल्कुल इज्जत नहीं किया जाता था, खासकर नॉन मुस्लिम औरतें जो गरीब हैं। तो इन लोगों ने रिवॉल्ट कर दिया हैदराबाद के निज़ाम के ख़िलाफ़, और जो इन्होंने जो रिवॉल्ट किया इसका असर हैदराबाद में काफ़ी ज़्यादा पड़ा। हैदराबाद के अंदर ही काफ़ी ज़्यादा रिवॉल्ट होने लगे। अब इसके बाद क्या हुआ देखिए, राजा ने इसको टैकल करने के लिए अपनी पैरामिलिट्री फोर्स जिसको राजकर करते कहता था उसको रिलीज कर दिया, अनलीश कर दिया। दो राजकर्स थे उन्होंने क्या किया, इनके ऊपर फिर से एट्रोसिटी शुरू कर दी, जिससे और ज़्यादा हंगामा बढ़ गया। अब जो इन्होंने जब अपनी और इनकी एट्रोसिटी ऐसे नहीं होते थे, मतलब एट्रोसिटीज़ लाइक मर्डर होता था, रेप होता था और ज़बरदस्ती शादी कर ली जाती थी और गरीब औरतों के साथ, और मतलब ज़बरदस्ती की जाती थी हर चीज़ को लेके। तो उसको लेके अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कंसर्न्ड हुआ और उसको फोर्सफुली अपनी इंडियन आर्मी को भेजना पड़ा।
अब 1948 में सितंबर में इंडियन आर्मी को सेंड किया गया यहाँ पे इस रास्कस को कंट्रोल करने के लिए। अब इंडियन आर्मी जैसी ही गई वहाँ पे वहाँ पे थोड़ा इंटरनल फाइट हुआ। फाइट होने के बाद निज़ाम ने सरेंडर कर दिया और इसके बाद हैदराबाद का, हैदराबाद एसेशन में आ गया इंडिया के मतलब इंडिया के साथ हैदराबाद का, इंडिया गवर्नमेंट के साथ हैदराबाद का नेगोशिएशन हो गया और हैदराबाद भी इंडिया का पार्ट बन गया। अब इसके बाद हम आएँगे मणिपुर पे। अब मणिपुर की बात में ये इम्पोर्टेंट पॉइंट आता है कि मणिपुर के राजा तो फेवर में थे हमारे ज्वाइन होने में, लेकिन पब्लिक का उतना फेवर था नहीं। अब मणिपुर के राजा का जो नाम था वो था बोधचंद्र सिंह। अब मणिपुर के जो राजा थे उन्होंने डिसाइड किया है कि उन्होंने इंडिया के साथ जॉइंट हो जाना है और उन्होंने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन को साइन कर लिया था 1947 के टाइम पे, आज़ादी मतलब जो हमारा टाइम पीरियड था एसेशन को साइन करने का। लेकिन मणिपुर की जनता ने ना उनके खिलाफ एक वो शुरू कर दिया, फोर्सफुली उनको फोर्स किया जो कि आप हमारी ओपिनियन के लिए बिना आपने ये कैसे साइन कर दिया और हम इंडिया के साथ मर्ज नहीं होंगे। तो मणिपुर के राजा ने उसके बेसिस पे इनकी पब्लिक ओपिनियन को देखते हुए एक एक डिसीजन लिया जो कि मणिपुर के पब्लिक के ओपिनियन के साथ में था, जो कि उनके फेवर में था। उन्होंने ये डिसीजन लिया जी वहाँ पे इलेक्शन किए जाएंगे, किए कराए जाएंगे। तो जो पहली बार हमारे इंडिया में इलेक्शन हुए वो मणिपुर में हुए, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजीज़ के बेसिस पे हुए। और पहली बार 1948 में मणिपुर में इलेक्शन करवाए गए, जून के महीने में कराए गए ये इलेक्शन कराए गए। इन इलेक्शंस को हम ऐसे तौर, तौर पे देखे जाएं जो कि ये पहली बार कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्ची के तौर पे देखा जा सकता है इंडिया के अंदर, जो कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्ची बनाई गई जिसके अंदर राजा भी है और डेमोक्रेसी, एक कॉन्स्टिट्यूशन भी है जो कि डेमोक्रेसी के तौर, तौर पे रन करने की कोशिश करने की करी जा रही है। लेकिन क्या हुआ, इंडियन गवर्नमेंट ने जब ये देखा तो उसने राजा को फोर्स किया कि आप हमारे साथ आ जाइए और हमारे हम आपको बेनिफिट्स देंगे और हम आपको राजा के तौर पे ट्रीट करेंगे और आप हमारे पास ज्वाइन कर लीजिए। तो इस बेसिस पे क्या किया राजा ने ना फोर्सफुली इंडियन गवर्नमेंट के प्रेशर में आके, फियर में आके या प्रेशर में आके जो भी बोलिए, 1949 में सितंबर के सितंबर के महीने में merger of agree merger agreement sign कर लिया और इंडिया का पार्ट बन गया। और ये जो राजा ने डिसीजन लिया वो इलेक्टेड लेजिस्लेटिव असेंबली के के एडवाइस के बिना लिया, उसके एडवाइस के अगेंस्ट पे लिया, जिस वजह से आज भी अगर आप देखोगे तो मणिपुर में काफ़ी रीजनल डिस्प्यूट्स हैं और पब्लिक उसके इंडिया के साथ एक एक इंडियन गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ या इंडियन गवर्नमेंट के अगेंस्ट में काफ़ी कुछ, काफ़ी लोग मणिपुर में एक डिस्टर्बेंस क्रिएट होती है। और यही चीज़ है जी कि जिसका जो डिस्टर्बेंस है और जो एक एक एग्रेशन है और एक अनसेटिस्फेक्शन का जो एक रिजल्ट्स है, वो आज भी आप मणिपुर के एरिया में और उसके नियर बाय एरिया में फील करोगे और वो आज भी देखी जाती है बिकॉज़ पब्लिक ओपिनियन के खिलाफ इसका मर्जर हुआ, राजा के साथ मर्जर हुआ। सो ये एक और पॉइंट है अपने princely states के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में, integration, integration of princely states में ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपके साथ डिस्कस करें। कुछ अगर छूट गए हों तो मैं फर्दर आगे और डिस्कस करूँगा, लेकिन अभी के लिए यहीं पे मैं इस चैप्टर के इस पॉइंट्स को और इस इम्पॉर्टेंट पार्ट को यहीं पे ख़त्म करूँगा। Thank you.